हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का फिल्मी फैक्ट के एक और नए एपिसोड में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मूवी से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, साल 2000 में एक मूवी आई थी जिस मूवी का नाम था अमेरिकन साइको, जिस मूवी में लीड रोल क्रिश्चियन बेल ने प्ले किया था। लेकिन स्टूडियो इस मूवी के लीड रोल के लिए लियोनार्डो डिकैप्रियो को कास्ट करना चाहता था और वो लियोनार्डो डिकैप्रियो को 21 मिलियन डॉलर की फीस देने के लिए भी तैयार थे। लेकिन इसी बीच क्रिश्चियन बेल ने इस मूवी की स्क्रिप्ट पढ़ी और उन्हें ये मूवी इतनी ज़्यादा पसंद आई कि वो किसी भी कीमत पे इस मूवी में काम करना चाहते थे। और इसके बाद लियोनार्डो डिकैप्रियो ने 21 मिलियन डॉलर वाला ऑफर ठुकरा दिया और ये मूवी सीधा क्रिश्चियन बेल को मिल गई और ये मूवी सिर्फ 7 मिलियन डॉलर में ही बनकर तैयार हो गई। अगर लियोनार्डो डिकैप्रियो को कास्ट करते तो उनकी फीस मिला के इस मूवी का बजट सीधा 28 मिलियन डॉलर चले जाता। दोस्तों, आप क्विंटन टेरेंटिनो को तो जानते ही होंगे, जो कि हॉलीवुड के one of the best director में से एक माने जाते हैं। उनके करियर की जो सबसे बेस्ट मूवी मानी जाती है वह है इंग्लोरियस बास्टर्ड। लेकिन क्या आपको पता है कि क्विंटन टेरेंटिनो इस मूवी को कैंसिल ही करने वाले थे? दरअसल इस मूवी का एक कैरेक्टर लिखा था क्विंटन टेरेंटिनो ने, जिसका नाम था हैंस लैंडा। और क्विंटन टेरेंटिनो का मानना था कि ये उनके द्वारा लिखा गया इस दुनिया का सबसे बेस्ट कैरेक्टर है जो उन्होंने लिखा है, और वो इसके लिए एक बेस्ट एक्टर भी ढूंढ रहे थे। उन्होंने इसके बाद बहुत सारे ऑडिशन लिए, लेकिन कोई भी हांस लैंडा के रोल में फिट बैठ ही नहीं रहा था। और क्विंटन टेरेंटिनो ने डिसाइड किया कि अगर कोई अच्छा सा बंदा नहीं मिला हांस लैंडा को रोल प्ले करने के लिए तो इस फिल्म को नहीं बनाएंगे। और इसके बाद हांस लैंडा के रोल के लिए क्रिस्टोफर वॉल्ट्ज ने ऑडिशन दिया और वो इतने ज़्यादा परफेक्ट लगे इस रोल में कि क्विंटन टेरेंटिनो ने मूवी बनाई। अगर वो ना होते तो क्विंटन टेरेंटिनो इस मूवी को सीधा कैंसिल ही कर देते। और दोस्तों, क्या आपको पता है कि मार्वल में विजन का रोल प्ले करने वाले एक्टर पॉल बिटनी, एक वक्त उनका हाल ऐसा हो गया था कि उनका करियर ख़त्म होने की कगार पे था और एक प्रोड्यूसर ने तो ये तक कह दिया कि तुम्हारा करियर अब ख़त्म हो जाएगा। और उस प्रोड्यूसर के मुंह से ये बात सुन के पॉल बिटनी बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट भी हो गए थे। लेकिन इससे पहले उन्होंने मार्वल की मूवीज़ में जार्विस की आवाज़ रिकॉर्ड करी थी और जब उस प्रोड्यूसर ने ये बात उनको बोली थी तो उसके कुछ मिनट बाद ही उन्हें कॉल आया, जहाँ पे उन्हें विजन का रोल प्ले करने के लिए मार्वल स्टूडियो की तरफ से अप्रोच किया गया था। और तब वो हमें एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में विजन के रोल में दिखे थे और आज वो करियर में सक्सेसफुल हैं। दोस्तों, ड्रीम वर्क्स हॉलीवुड में एक एनिमेटेड मूवीज़ बनाने वाली कंपनी है और उसके कुछ एनिमेटर्स एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे जो कि फेल हो गया। और उसके बाद ड्रीम वर्क्स ने क्या किया कि उन एनिमेटर्स को एक नई मूवी के प्रोजेक्ट में डाल दिया और वो जो एनिमेटर्स थे वो उस प्रोजेक्ट से बिल्कुल भी खुश नहीं थे और उन्होंने ये भी बोला कि ये हमारे करियर का सबसे ख़राब प्रोजेक्ट था जो हमने किया है। और जो प्रोजेक्ट उन्होंने बनाया था उस मूवी का नाम था शेरेक, जिसने कि 484 मिलियन डॉलर की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर भी साबित हुई थी और साथ ही साथ उसने कई ऑस्कर भी जीते थे। दोस्तों, क्या आपने होम अलोन 2 मूवी देखी है? उस मूवी में एक छोटा सा रोल डोनाल्ड ट्रंप का भी था, लेकिन स्टूडियो ने कोई भी प्लान नहीं किया था उनके रोल के लिए। दरअसल वो जब इस मूवी की शूटिंग कर रहे थे तो उन्हें एक बड़े से विला में इस मूवी की शूटिंग करनी थी, जो विला किसी और का नहीं बल्कि डोनाल्ड ट्रंप का ही था। और डोनाल्ड ट्रंप ने साफ बोल दिया था कि अगर तुम मेरे विला में शूट करना चाहते हो मूवी तो मुझे भी इस मूवी का एक पार्ट बनाना होगा, इस मूवी में एक छोटा सा रोल मुझे भी देना होगा। तभी स्टूडियो ने एक छोटा सा रोल डोनाल्ड ट्रंप को भी दिया था। और दोस्तों क्या आपको पता है कि जो बैटमैन मूवी आई थी रॉबर्ट पैटिंसन वाली, उस मूवी के लिए जब रॉबर्ट पैटिंसन ऑडिशन के लिए गए थे तो उस टाइम पे वो अपनी इससे पहले आई मूवी टेनेट पे काम कर रहे थे, यानी कि उस टाइम पे टेनेट की शूटिंग चल रही थी। और वो नहीं चाहते थे कि टेनेट मूवी के डायरेक्टर क्रिस्टोफर नोलन को ये बात पता चले कि वो the Batman के ऑडिशन के लिए जा रहे हैं, इसलिए उन्होंने क्रिस्टोफर नोलन को ये बात नहीं बताई थी और उन्होंने एक बहाना दे दिया था कि मेरे रिलेटिव में कोई मर गया है तो मैं जा रहा हूँ। तो क्रिस्टोफर नोलन ने बोला अच्छा तुम बैटमैन की शूटिंग के लिए जा रहे हो। तो ये बात सुन के रॉबर्ट पैटिंसन बहुत ज़्यादा हैरान हो गए कि आखिर उनको कैसे पता चला कि वो the Batman के ऑडिशन के लिए जा रहे हैं, यानी कि क्रिस्टोफर नोलन उस टाइप के डायरेक्टर हैं जिनको कि सब पता होता है। और दोस्तों इसके बाद जो अगला फैक्ट है वो ये है कि सालों पहले एक मूवी आई थी जिस मूवी का नाम था कैंडीमैन, जिस मूवी में विलन का रोल टोनी टॉड ने किया था और उनका विलन कुछ इस टाइप का था जो हमेशा मधुमक्खियों से घिरा रहता था। तो टोनी टॉड ने स्टूडियो को पहले ही बोल दिया था कि जब भी मुझे मधुमक्खियाँ काटेंगी तो मैं तुमसे 1000 रुपये की फ़ीस चार्ज करूँगा। और जब इस मूवी की शूटिंग कंप्लीट हुई तो टोनी टॉड ने इस मूवी के लिए अलग से टोटल $26,000 रुपीज़ चार्ज किए थे, यानी कि तकरीबन 26 बार उन्हें मधुमक्खियों ने काटा था। तो अब बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं जल्दी फिल्मी फैक्ट का एक और नया एपिसोड लेके आऊँगा। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।